किसी भी देश किसी भी राज्य को चलाने के लिए अगर किसी चीज की एहम भूमी का होती है तो वो बजट होता है और बजट की हिसाब से सभी वर्गों को साथ में लेकर जाया जाता है लेकिन इस बार के बजट से किसान जो है काफी परेशान है किसान काफी जादा दुखी है यूद कॉंग्रेस से जिला अध्यक्षे मनिंदर जिनिन से हम बाचीत करने का जरूर प्रयास करेंगे आखिरकार वो बजट को किस तरह से देखते हैं जिस तरह से हर्याना सरकार ने बजट को लागू करने की एक बात रखी है सब के सामने और सभी वर कई न कई उस चीज से द और में बैजट क्रोंड मॉड कmachen को सब्जार काई बने गया के मैं जो गाओंगे शरपंचे के जिनके पास ग्राइंट आती है जो सरकारी जो भी सड़कें बनती हैं और जो खेट का खलियान का जो पंचैती जमीन का काम होता है तो उनको ही दिया जाता है जो साल में सोचिन मुचारे जो गरीब जो गरीट अपके क्या आदमी इनको काम देने का काम करते हैं अब उसमें से 20,000 क्रोड अभी तक पेंडिंग सब्सक्राइब करते हैं तो यह चाली बच्छा 40,000 क्रोड में आप क्या देश चलाओगे क्या देश का विकास करोगे कमाल की बात है आप यह देखिए कि मलब जिनके यह प्लेन में मोदी हमारे प्रदानमंत्री है अडानी के प्लेन में जो इदर उदर जाते हैं सब जगा का गोंते हैं आप यह देखिए उस वो आदमी पहले 23 जन्री को वर्ल्ड के पहले नम्बर पे था पिर 27 जन्री को वर्ल्ड के 10 वे नंबर पे आता है ठीक है फिर उसके बार जी एक तारी को सिधा यह 15 नंबर पे आ जाता है एक फर्वरी को तीन फ्रवरी को 18 नंबर फे दो लाख करोड का इसने करजा देना है SBI Bank of India का और बैंक बड़ोदा का यह कैसे चुकाएंगर 50 जल्दी मैंने कल भी बोल मैंने थोड़ दिन पहले भी अधिया पर बोला रहा एक साल पहले राहूल जी ने बोला रहा कि देश को बचाओ यह देश को उजाड़ देंगे आज उसी कगार पर कड़ा देश पाज 25 नंबर पर आगया और यह जल्दी 50 नंबर पर आएगा और यह बाहर हो जाएगा देश का करजा नहीं जो बैंकों का क किसान ऑगर की किसान पूरी तरह से सामने नोजर आंगर विडियो में यह जो सोषऑ ने जन वी हुए क्य सदरा ही कर रहे हैं किस तरह से आप देखते हैं किस तरह से लेते हैं आप यह बताईए्च सब्धाफिकार का ता किजानsy domषD जो इस दुनिया का पेट बढता है आपने उसको न का रहा है और फिर भी किसानोंने पूरी फाइट की पूरे डटे रहे सर्दियों में, गर्मियों में, बारिश में, तुफान में डटे रहे, इनके टेंटों को आग भी लगाई गी, सरकार ने सारे हत्खंडे अपनाए, फिर भी किसानों ने हारनी मानी और इनको मुँ की खानी पड़ी, ये उसी चीजों का कहीं न कहीं किसानों से अंदर ये प्योग रेगी, ये सरकार चलाने में बिलकुल नकाम है, मैं तो खट्र साब से बोलता हूँ कि आपको इस्तिफा देना चाहिए, जब आप सरकार को संभाल ही नहीं सकते, तो आप कभी दुर्ज शब्दों का प्योग करते हो, कभी आप बलब आप एक प्रदेश के मुखे म करना कि आपको शोबा देता है, आपको शोबा देता है, इन्होंने पीछे राउल गंदी जी गलत बोला, पूर जमूरा बोला, हमने डटके विरोथ किया, हमने रेल रोकने की कोशिश करी, हमें रेश्टा उसके अंदर नजर बंद कर दिया गया, पर यूद कोंगर्स ना भी रुकेगी, हमेशा डटके मुकाबला करेगी और करती रहेगी, हम दुबारा से फिर प्रयास करेंगे, एक नाई दिन फिर हम दुबारा रहे रोकेंगे और जरूर रोकेंगे, यूँआउं की आपने बात की है, यूँआउं की अगर बात की जाए तो बिल के अंदर जावाबाद की गई है, और बहुत सारे ऐसे मुद्धें हैं, जिनको कही न कहीं आब दबाने का प्रयास किया जाए, एक तरह से लिप अपोती करने का प्रयास किया जाए इस तरह की बातें, जो है स्टूडेंट सामने आ रहे हैं, वो भी रख रहे हैं और हम भी आप से सव साल के बाद आप आठ लाक रुपे ले और जाओ आठ लाक में घर भी ने खरीब पाता आठ लाक की तो गाड़ी भी नहीं आती डंकी तो आदमी कैसे गुजारा करेगा फ्यूचरत इन्हों ने बरबाद कर दिया अभी पीछे इन्हों ने मेडिकल स्टुडेंट के उपर ने आए नहीं किया ना है कहीं ना कहीं यह सरकार फेल होई है और फेल ही होगी पहले विया से बीस साल पहले जब अटल ब्यारी बाजपई थे तब उन्होंने यह सरकार चलाई थी उसके बाद यह बीच-तिस साल तो लोग बोली गए थे वीजेबी का नाम निशान अब यह सरकारी प्रेशान है बेट प्यारी इन से प्रेशान है हर आदमी इंसे प्रशान है काश काश इस देश के अंदर हैंबर्ग कोई ओफिस होता तो काश सीबिए आई इटी शायद वीजिन्दा होते है बहुत बड़ी बात है सर जिस तरह से आपने अपनी बात रखी है जिस तरह से युवाओं के मुद्य को आप हमेशा ही उठाते हुए नजर आते हैं और आप खुद भी ये जरूर उब्ज़र्व करते होंगे कि जिस तरह से ये बाते कही जाती है जिस तरह से बिल लागू किय जाते हैं या फिर कोई भी नहीं नीति आती है वो किसी की भी भलाई के लिए नहीं है लेकिन यह नीतिया बंती क्यों है और किसके लिए बनाई जारी है यह नीतिया अमीर लोगों के लिए अब आप आप टेक्स की बात देखिया आप आपने 7 लाग के उपर टेक्स प्री कर द बहुत सारी ऐसी चीज़े सामने आई हैं फिर कहां जाएगा गरीब तबके का लोग जितने भी लोग हैं हमेशा ही किसी ना किसी चीज को लेके स्ट्रगल करते रहते हैं और वो लोग उनके बारे में ना तो सरकार सोचती है ना फिर कोई समाजिक संसा सोचती है राशनकार मैं मैं आपको दिखाऊंगा मैं अगली बार जब आप इंटर्वी लोग है तो मैं लेडिस आपके सामने खड़ी करूंगा जिनके जो बचारी विड़्ों हैं जिनके राशनकार काट दी हैं जो बचारे 6,000 में मीना कमाते हों कैसे अपना बच्चा पड़ाएंगे कैसे अपने परिवार का गुजारा करेंगे आप यह सलेंडर का हमारी हमारी सरकार है हमारी साथरार क्राल में हमारी से च्थि कमे में में वहाँ सब जगा 500 पें किसी और यहां henいます तो ग्रीब तपके के आदमी के लिए नो क्या किया है अरे आपने पर्षदों के हाथ काड़ दिये अनपड आदमी आप यह पताइए अनपड लेड मैं थोड़ दिन पहले मैं कोट में था इदीशा में मुझे कोई काम था मैं वहां गया बुझे बचारी दो बजूर की लेड कार दे जो बचारे कार्ड मनाते दिराशन ग्रीबों के लिए अब बड़ी परेशान है इन से दुकी आ चुकी है इनसे बड़ी जगा बहुत ही ज़्यादा इन से दुकी आर आब यह देखिये यह दो चार दिन पीछे और टी सीय मैं उनका कैथल में उनका प्रोग्राम था तो सारे सरपंचों ने उनका विरोध किया, तो उनके उपर लाठी चार्ज किया गया, उनको नजर बंद कर दिये गया, और चार-पांच, चार से पांच गंटे बाद उनको छोड़ा गया, अभी आप नर्वाना में सीम साब की रेली थी, उसके बाद साड़े 300 जो सरपंच थ साड़े 300 सरपंचों ने उनका विरोध किया, जैसे उनका प्रोग्रम स्टार्ट हुआ समागम तो वहां विरोध किया, तो ठाग उनके अपर लाठी चार्ज किया, उनको ठाने में बंद कर दिये, उनको परचे दर्ज कर दिये, उनको 7-8 गंते बाद छोड़ा गया, यह आप ऐसे कभी आप किसानों के साथ बरबरता करते हो, कभी आप सरपंचों के साथ करते हो, कभी आपके खिलाब को पार्षट बोलता है, पार्षट को ठुवा जेते हो, तो यह तो हिटलर के रक्से कनम पर चल रहे हैं, क्या कर रहे हैं लोग, अंत में क्या कुछ मैसे रहने और शायद बदलाव आने वाला है और लोग भी पसंद कर रहे हैं कॉंग्रेस को राहुल गांदी जी की यात्रा के बाद क्या कुछ मैसेज रहने वाला है आज जो राहुल गांदी जी ने यात्रा निकाली थी तो लाखों की लोगों का हजून था लोगों में एक उच्छा थ एक नहीं उमंग थी कि कॉंग्रेस है कि जो दबेवी लोग थे बाहर निकले उन्होंने अपनी फर्याद सुना जी उन्होंने सबकी बात सुनी कितनी तंग है कितनी दुखी है बीजेपी से लब यह समय नजदीक आ गया अब इनका जाने का टाइम आ गया बीजेपी का पर कही इसके खाते में आए पबली को कही ना कहीं पागल बनाया जा रहा है आप यह बताइए अभी जो एलाइसी जो बैंक ओफ इंडिया है जो उनके अंदर बोले-बाले लोगों के खाते थे उनको बगैर बताए अडानी ग्रूप को उनको इन्वेस्टमेंट कर दिये जी इंक्वरी जनके वो कमश्टी करन दें आप यह बताइए ना आप मैं बगैर कुछे आपके आपके खाते में पैसा है कि किसी को ट्रांसफर कर दो किसी कमपनी कि इस बाद से आप एगरी होगे जिससे आपका घर चलता है तो कहीं ना कहीं हमने हमने सोहमार को धरना करेंगी और सबकों पर उत्रेगी और जोरदार प्रदेशन करती रहेगी चाहे हमारे प्रियलाथी चार्ट करें हम जनता की और गरीब के वाद उठाते रहेंगे सबसे स्पेशली में हमेशा युमाओं को मैसी देता हूं कि आप नशों से दूर रहें मैंने यह लाइन पार को एक मैसी जहना चाहूंगा दंदृस्त रहें नशे से दूर रहें और अपना ख्याल रखें बहुत बहुत धन्यवाज तो देख सकते हैं आप लाइक तस्वीरों के माध्यम से जिस तरह से यूद्ध कॉंग्रेस के आप हमेशा से दरने परदर्शन देखते हैं के नहीं दपिंदर सिंग हुड़ा है जो राजय सभा मेंबर है उन्होंने अभी दो तीन दिन पहले राजय सभा मेंबर के अंदर उन्होंने बिल पेश किया है जिन लोगों की पैंशने बंद कर दी गई है जो इन्होंने गवर्मेंट टेंपलों की जो पैंशने बंद कर दी जिनकी पंचने बंद है उनको long time pension चलाएंगे जैसे पहले सरकार में चलता था वैसे कब आशी दो बारा से system चलेगा जो इन सरकार ने आके जो नई नीतिया श्टार्ट किया है जो पॉब्लीक को परिशान किया है तो पॉब्लीक को कहीं ना कहीं सरकार आने पर कॉंग्रेसर कारणे पर उनको राहत मिलेगी जो आप ये बताईए आपने उनकी पैंशन कार्ड दी तो आज कल की मैंने मैं देखता हूं नियूज में कुछ ऐसे बच्चे हैं जो अपने जो अपने माबाप को घर से बार निकाल देती हैं तो मैंने कई बार नियूज में एक पैंशन एक जरिया था जो पैंशन चलाई थी सरकार ने जो एक बजूर्ग नर्दे तम तक उसके ऊपर खाना खाता था अपनी रोजी रोटी चलाता था तुमने तो वह भी बंद कर दिया तुम कहां जाओगी आप तुमने कोई गरीब आदमी चोड़ा है तुमने पैं कोड़े बेचेगा अरे तुम तो सड़कों पर बर्गर तकनी बेचने दे रहें पर बचारे कुछ चाय के ठेला लगागे बैठा है कोई बर्गर का ठेला लगागे बैठा है आप उनको डंडे मार मागे ठुआ रहे हो नगर निंगम के लोग मैंने अपनी आखों से देख कमाल की बात है बड़ा बड़ी गंबीर विश्य की बात है देश के हलात खराब होते जा रहे हैं देश तूटने की गार पर आ गया है जैसे बंगला देश के हलात है पाकिस्तान के वह बिरोजगारी ये देश में ला रहे हैं ऐसे हलात हो जाएंगे इस देश में दंगे हों तो मैं लोगों से हाथ जोड के अपील करता हूं कि अगर आपने देश को बचाना है अगर आपने युवाओं का अपने उच्वल बविशे देखना है तो बीजेपी को बगाएं और कांग्रेश को लाएं तन्यवाद तो देख सकते हैं आप लाइव तस्वीरों के माध्यम से आप इनकी विचारों से कितना सहमत हैं और कितना नहीं हैं हमें कमेंट में अपनी राइज जरूर रखी और तमाम लेटेस अपडेट के लिए बने रहेएगा आपके अपने चैनल वोट्स न्यूस पर मेरी आने सुर् कैमेरमेन पर इनके साथ धन्यवार